दोस्तों आप स्क्रीन पे देख रहे हो एक न्यूज आइटम है आज से शुरू हो रही है ऑक्टोबर फर्स से पांच परसंट टैक्स लगने वाला है फॉरेंड फंड ट्रांसफर्स में डैट को में को अप्टू 10 परसंट फॉर साम दुनिया में मौत और टैक्स से कोई बच करना परता है वगेरा अगरा काफी कुछ खर्चाप करना परता है तो उस पे अप सरकार टैक्स लगाने वाली है और पढ़ते हैं क्या पूरी न्यूस है टैक्स क्लेक्टेट एस सोर्स स्क्रीन पर रहे हो और ए बिसनस स्टैंडर पे उस पे वेबसाइट पे आई हुए है अधर रात प्रचंट विल पोड यूशंग तो फड्राइप्सक्ट था यूश्व सपर्च एंडर तो बिसमें एक निया सब्सक्रिशन और नींच स्टिच तो जिर टूज उड्सी में और ए बादिया गया है भी जो लोग लेते हैं जो बाहर के टूर पैकेज लेते हैं उनके लिए भी लगने वाला है चकर यह क्या है कि इन्हों ने देखा कि बहुत सारे चोटे चोटे जो द्योग वाले हैं कि दुकान वाले हैं उनके पास इंकम टैक्स तो फाइलिंग में ज्यादा इंकम शोनी होती तो तरकीब बनी के जो वो फॉरन के पैकेज ले रहे हैं इन पे लगाओ टैक्स इंकम है के नहीं है इससे तो कम से कम कुछ वसूली करेंगे तो अल्टिमेटली यह यह था LRS allows resident individuals to remit up to 250,000 per year financially U.S. dollars per year for expensive region traveling, medical treatment, studying, gifts, donations, maintenance of close relatives among other things काफी सारे इसमें कुछ है तो इसमें हम वो नहीं पढ़ते हैं हम उस पे अपने मुद्धे पाते हैं जो हमारा जो टैक्स है टैक्स कितना लगना है हम जो स्टुदेंस वारा जा रहे हैं foreign remittance made above rupees 7 lakh will attract the tax collected as source unless the tax has already been directed as school how it works keep in mind that TSS will be applicable on the amount in excess of 7 lakh से उपर जो है वो चलेगा not on the total amount for example अगर आपने 10 lakh लिये हैं और आपने आपको रमिट करने बहार तो TCS 5% will be collected on the 3 lakh जो 7 lakh को छोड़के उसमें से लगेगा तो अगर ती तीन लग बचे हैं उसमें से लगई गाई तो तो अगर आपके spouse वारा बहार रहे हैं और आपने spouse को बेजना है रिमिटेंस करना है तो उस पे ये 5% टैक्स लगजाएगा यहीं पर रहें सामने हैं another example if the person is remitting 10 lakh for any purpose other than for the purchase of overseas tour package he has to make a payment of 10 lakh 15,000 10 lakh plus 5% of 3 lakh overseas tour package में ऐसा कोई कोई relaxation नही है तो उसमें लिखा हुआ है काफी कुछ नही है तो हम बात यह करेंगे चलो इसमें राशनल लिखा हुआ है student यह है तो हम student प्याज है studying abroad for students planning to go abroad for studies who have taken an education loan from financial institution rate of TCS will be 0.5 percent on amount exceeding 7 lakh at the rate of 0.5 percent of the amount being remitted out has been sourced from educational loan as defined in section A-T-E if the buyer does not furnish a span the tax will be collected at five percent any other purpose लिए भी ऐसलिए फिर लिए था जो इनल पॉन ने रह बावने अनी तर्फ an जो किया है। जो लाइस बीधिते हैं better था उचर्चाग जो यह से था सूरोंटेन तक रहे जो यह अत्रम सुगा है तो तो अगर नारी कोई है अगर वहां से पेकर रहा है और शो कर रहा है तो वह सूंप का सरचा जो हम भी लग जाएगा और इवन फॉरन पर्शच जो है वह कर देगा जो नॉन इंडियन जो है रेसिटेगा टीक्रिक्टोर आप टीसेज विल बी क्लेक्ट बाइज दीलर और इस स्ट्म पेर को है। इस सलेए हैं सबस्माथ आ के लिए। si उसम्हान है जो रिवलित जाते हैं। एक अ failure कुम मैं्हें सभी आप के सब साथ स्ट्वू और यूम07- Hawk- ws Add- it water unit साथ लाग को छोड़के उसके अलावा जिरो पॉंट फाइप परसेंट पे वह तो देखते हैं जरा टोटल कितने का इसमें सौदा होने वाला है हमारे पास एक वह बना रखा है अगर आप शहर देख रहे हैं इस पे तो यह मैंने किनेडिन डॉलर्स को लेकर एक बेंचमार्क किनेडिन डॉलर्स के लिए यहां पर जो ट्यूशन फीस टिपिकल एक स्टूटन की करीब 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 20 की हो सकती है पच्छिस की भी हो सकते है पंद्रा की हो सकती है मैंने बीच का फिगर लिया है 20,000 जस्ट बी सिंपल लिविंग एक्समेंज को जी कहते हैं वह 10,000 और टो का फिगर लिया है करने मानना हुआ है 55 तो आप देखे यहां पर इतने यह बंगे यहां पर 11,000 बंगए लग गया है टोटल 16 लाग का बजट आ गया खर्चा आ गया अब टोटल 16 लाग का जो खर्चा है डैटमिस के ट्विशन फीज हमें बाहर देनी पड़ेगी लिविंग बाहर बेजना है यह सब बाहर रेमिटेंस आउट हो रहे हैं इसमें से जो साथ लग मैंने कम कर दी क्योंकि साथ लग अलाउड है अब बचे नौ लाग नौ लाग पचास जार और नौ लाग पचास जार पर जो 0.5 परसंट जो लगा टैक्स वो लगा 4,750 का टैक्स लग गया अगर आपके पास अगर आपके पैन नौबर नहीं है तो फिर 5 परसंट लगे गा देखो पैन नौबर से कितना फरक पड़ जाएगा स्टूटन पैन नौबर पर ले लो सब जो तो पैन नौबर अगर नहीं है तो इट वल गो 10 टैम तो 4,750 का आपके यहां पर यह टैक्स दिना पड़ेगा और पिछले 2018 में एक रिपोर्ट आई थी मिन्स्ट्री और एक्स्टरन और फेस की के 7,53,000 स्टूडेंट हैं इंडियन पास्पूर्ट होल्डर्स हैं जो बाहर जाके उस साल में पढ़ने गए थे कौन कौन सी कंट्री मे यूएस में कैनड़ा में और मिडल इस में और भी यॉर्पीन कंट्री में सारे मिला के करीब करीब उन्होंने आक्रे लगाएं कि उस सवाने 2018 में रिपोर्ट आई थी 2019 में पिछले साल का लिए था 2018 में करीब करीब साथ लाग स्टूडेंट गए थे मैं मान के चलना हूँ क अगर आठ लाग स्टूडेंट गया एक साल का ठीक है जी आठ लाग स्टूडेंट गया एच साल का और टोटल टोटल यहां पर आठ लाग मुल्टिप्लाइबाइब बाई कि करीब निए तो मुटाम का पाइब परस्टूड करीब करीब जाना है निए मिलेए तो मुटाम इतना एक सोर्स है अ जनरेट हो रहा है 380 क्रोर का जनरेशन होना है this is only this is for regular people जिनके पास pan number है और tuition fees इतनी है अगर ये बढ़ जाएगी तो बढ़ जाएगा you know everything everything will change so just to just to see you know okay कहां तक ही है इसका revenue जाने वाला तो ये बताना था मेरे को तो ये देखा आपने तो नॉर्मली इसको में ने जो किनेडिन एक्जांपल या है 20 30 थाउजन ट्रोल expense है उसके साफ से 300 सी क्रोड आता है साल का और ये आट लग स्टुडेंट है मतलब के हो सकता है कि कई लोग इंगलेंड जा रहे हैं और जा रहे हैं कहीं हो जा रहे हैं वहां पर tuition fees ज्यादा हो सकती है कम हो सकती है living expenses आगी भी चो सकते हैं तो मोड़ा मोड़ा फिकर लेके च 490 करोड तक बात पहुंच जाएगी और 89 million close to 90 million dollar तक का revenue हो जाएगा आपके सामने है इसे आप देख सकते हैं कि कितना revenue का potential है और यह एक October से शुरू हो रहा है विच तोड़े यह सारी information जो है यह तो मैं एक layman view अपना देहरा हूं भाई आपने अपने चार्टर अकाउंटर नवारा से पूछ लेना उनसे पूछ लेना कि वी कितना टैक्स आप लगे आपका सब्सक्राइब नवर है कितना भी हो रहा है तो यह businessstandard.com पर दिया हुआ है इसकी सब लिखा हुआ और यू कन थाइप उन Google 5% tax on foreign refund or sorry foreign fund transfer not refund foreign fund transfer that may go up to 10% thank you very much immigration or student visa or spouse visa पे हमारी निखा रहती है 24 गंटे 24 7 आपके पास कोई comment है जरूर मेरे को बताएं और आप फीस पे कर रहे हैं अगर फीस अगर जी एसी वारा अगर ट्यूशन फीस अगर रमिट कर रहे हैं अपने बैंक से आज के बाद अगर आपके पास एक टैक्स वर लगाए तो जरूर मेरे को कॉल कर बताएं कि कितना टैक्स लगा आपके बास तैंक यू वर्यमच टेक्राइब